नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की video शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट एक नई एंटीशिप मिसाइल की तरफ से है। कुछ टॉप डिफेंस साइट्स की तरफ से यह अभी क्लेम किया जा रहा है कि जल्दी ही DRDO की तरफ से एक नई एंटीशिप मिसाइल को टेस्ट किया जाने वाला है। हालांकि इसके नाम को अभी तक बताया नहीं जा रहा है और फिलहाल इसको LRAShm कहा जा रहा है, जिसका फुल फॉर्म शायद लॉन्ग रेंज एंटीशिप मिसाइल होने वाली है। इस मिसाइल की रेंज को अभी 1500 किलोमीटर तक होने की उम्मीद किया जा रहा है, लेकिन हो सकता है उससे ज़्यादा दूरी तक भी स्ट्राइक कर पाएगा। और इसे मेनली कोस्टल डिफेंस सिस्टम के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल करने के लिए डेवलप किया गया, यानी कि इसकी जो लॉन्चर होंगे उनको मेनली लैंड बेस्ड प्लेटफॉर्म पर तैनात किया जाएगा। और इसकी रेंज 1500 किलोमीटर है, उससे ज़्यादा होने की वजह से अगर इसको विशाखापट्टनम में भी डिप्लॉय किया जाता है तो ये आसानी से मलाका स्ट्रेट तक स्ट्राइक कर सकते हैं। इसे हम क्रूज मिसाइल तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन इसको एक क्वासी बैलिस्टिक मिसाइल जरूर कहा जा सकता है, जो कि एक बैलिस्टिक मिसाइल की तरह हाई एल्टीट्यूड में जाके हाई स्पीड डाइव करने के साथ साथ अपनी टारगेट को हिट कर सकता है। इसकी पहली टेस्ट को 2024 की शुरुआत में ही करने का प्लान रखा गया है और जहां तक मुझे लगता है कि इसको अग्नि प्राइम मिसाइल की टेक्नोलॉजी को बेस करके बनाया जा रहा है। जिस तरीके से china की तरफ से अपनी DF series की एंटीशिप बैलिस्टिक मिसाइल को बनाया गया था, इसे भी उसी कैटेगरी के अंदर DRDO की तरफ से बनाने की कोशिश किया जा रहा है। और रेंज ज़्यादा होने की वजह से इसको किसी भी दुश्मन देश की नेवी की फ्लीट को डीप सी में ही रोक कर रखने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी कि अगर हम इसकी कुछ बैटरी को अंडमान पर डिप्लॉय कर देते हैं तो पूरे इंडियन ओशन रीजन में हम कहीं पर भी स्ट्राइक कर पाएंगे। लेकिन जो बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं इनका जो पाथ होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होता है, जिस वजह से इनको एयर डिफेंस सिस्टम या मिसाइल डिफेंस सिस्टम आसानी से काउंटर कर सकते हैं। उनके मुकाबले क्वासी बैलिस्टिक मिसाइल की पाथ थोड़ी सी अनप्रेडिक्टेबल होता है, जिस वजह से इसको काउंटर करना थोड़ा या इसको किसी नॉर्मल बैलिस्टिक मिसाइल के मुकाबले काउंटर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब 2024 में इसकी पहली टेस्ट को करने के बाद सबसे पहले इनको हमारी लैंड बेस्ड प्लेटफॉर्म में इंटीग्रेट करने की कोशिश की जाएगी और हो सकता है बाद में इसको शिप्स में भी इंटीग्रेट करने की प्लानिंग किया जा रहा है। अगला अपडेट हमारी लाइट टैंक को लेके, जिसे हम अभी Zorawar tank के नाम से जानते हैं। इसको फिलहाल बहुत ही कम समय के अंदर डेवलप किया गया था और शायद अगले साल तक इसकी टेस्टिंग को भी शुरू करने की बात की गई थी। अभी तक इसका डेवलपमेंट बहुत ही स्मूथ चल रहा था, लेकिन अभी अचानक से इसमें एक बहुत ही बड़ी चेंज होने की बात सामने आई है। शुरुआत से ही जब से इस टैंक को डेवलप करना स्टार्ट किया गया था तब से इसमें जर्मन की MTU series के इंजन का इस्तेमाल करने का फैसला किया गया था, लेकिन अभी अचानक से इसमें कुछ चेंजेस करने की बात सामने आई है। और अभी लास्ट मोमेंट पर इस टैंक के प्रोटोटाइप्स में इस्तेमाल होने वाली MTU series की इंजन को क्यूमिन्स की एडवांस कॉम्बैट इंजन से रिप्लेस करने का फैसला किया गया, जिनको मोस्टली यूएस आर्मी की तरफ से इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके पीछे क्या कारण है ये अभी तक बताया नहीं गया कि किस वजह से जर्मन इंजन को अभी यूएस मेड इंजन से रिप्लेस किया जा रहा है। हो सकता है सप्लाई चेन या स्पेयर पार्ट की इशू होने की वजह से इसको रिप्लेस किया जा रहा है, या फिर यूएस की तरफ से इसमें भारत के साथ कुछ बैकडोर नेगोशिएशन वगैरह किया गया होगा तो उस वजह से इसको अभी भारत की तरफ से सिलेक्ट किया गया। लेकिन आखिरी मोमेंट में इंजन को चेंज करने का प्लान करने की वजह से इसकी डेवलपमेंट अभी कुछ महीने तक डिले ज़रूर होने वाली है। पहले किए गए प्लान के मुताबिक अगले महीने तक ही टैंक की पहली प्रोटोटाइप तैयार होने वाला था, लेकिन अभी इसे तैयार होने में कुछ और महीने लग सकते हैं, क्योंकि इंजन को रिप्लेस करने के लिए अभी इंजन बे को चेंज करने की ज़रूरत पड़ सकती है और नए इंजन को होल्ड करने के लिए उसमें मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत पड़ सकती है और साथ ही फ्यूल सिस्टम में भी बदलाव करने की ज़रूरत पड़ने वाली है और ये सभी मॉडिफिकेशन अभी करने की वजह से थोड़ा वक्त यहाँ पे लगने वाला है। अगला अपडेट डिफेंस एक्सपोर्ट को लेके है। रिसेंटली आपने सुना होगा अजरबैजान की तरफ से भारत पर यह आरोप लगा गया था कि भारत की तरफ से भी जानबूझकर आर्मेनिया को अलग-अलग तरह के एडवांस वेपन्स को सप्लाई किया जा रहा है और डायरेक्टली अजरबैजान की तरफ से भारत पर आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच होने वाली पावर इम्बैलेंस के लिए जिम्मेदार कहा गया था। कुछ इमेजेस और वीडियोज को भी अजरबैजान की तरफ से पेश किया गया था, जिसमें कुछ माउंटेड आर्टिलरी गन्स को ट्रक में लाद कर आर्मेनिया को सप्लाई करता हुआ दिखाया गया था। अब तब इस बात को लेकर ऑफिशियली भारत की तरफ से कोई भी ओपिनियन नहीं दिया गया था, लेकिन तब मैंने आप सभी को बात बताया था कि अगर हम आर्मेनिया को वेपन्स को सप्लाई कर भी रहे हैं, इसमें अजरबैजान को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें इससे कोई लेना देना भी नहीं है। हम कुछ सामान बेच रहे हैं और जो भी हमारा कस्टमर बनना चाहता है वो हमसे उनको खरीद सकते हैं, तो हम उसको सप्लाई करने वाले हैं। अब ये बात लगभग कंफर्म हो चुका है कि जो इमेजेस अजरबैजान की तरफ से डिस्प्ले किया गया था वो कल्याणी ग्रुप की तरफ से डेवलप किए गए माउंटेड आर्टिलरी गन थे और ये बात अभी कल्याणी ग्रुप की तरफ से भी कंफर्म किया जा रहा है कि उनको इसी साल की पहले क्वार्टर के अंदर अच्छी खासी और बहुत ही बड़ी एक्सपोर्ट ऑर्डर भी मिल चुका था। इनिशियली ये भी सुनने को मिला था कि आर्मेनिया की तरफ से अभी कल्याणी ग्रुप से कोई आर्टिलरी गन को खरीदा जा रहा है, लेकिन बाद में इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया गया था। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि शायद यहाँ पे जानबूझकर तब आर्मेनिया की तरफ से इस डील को छुपाने की कोशिश की गई थी ताकि अजरबैजान की तरफ से कोई गड़बड़ी ना की जाए। अभी इन माउंटेड गन यानी कि एक सौ पचपन एम एम थर्टी नाइन कैलिबर के गन्स के अलावा आर्मेनिया की तरफ से भारत से पिनाका रॉकेट्स को भी खरीदा जा रहा है, जिनको जल्दी उनको डिलीवर किया जाएगा। अगला अपडेट अटैक हेलीकॉप्टर की तरफ से। कुछ साल पहले तक Indian Air Force के अटैक हेलीकॉप्टर की फ्लीट को हम काफ़ी हद तक वीकर सेगमेंट में कंसीडर कर रहे थे, लेकिन अपाची लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर यानी कि प्रचंड हेलीकॉप्टर रुद्र जैसे हेलीकॉप्टर को इंडक्ट करने के बाद हमारी अटैक हेलीकॉप्टर की फ्लीट अभी काफ़ी हद तक मजबूत बन चुका है और टेक्निकली हमारे पास अभी air to ground support operation के लिए एक अच्छा खासा अटैक हेलीकॉप्टर का फ्लीट मौजूद है।
लेकिन इन हेलीकॉप्टर में अभी एक बहुत ही बड़ी कमी है, खास करके अपाचे हेलीकॉप्टर्स को छोड़कर हमारी बाकी जो रुद्र या फिर लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की फ्लीट मौजूद है, इनमें एयर टू ग्राउंड अटैक करने के लिए कोई भी खास स्टैंड अप वेपन वहाँ पे मौजूद नहीं है। रिसेंटली हेलेना मिसाइल को भी हमारे हेलीकॉप्टर में इंटीग्रेट करने की कोशिश किया जा रहा था, जो कि चार किलोमीटर से लेकर आठ किलोमीटर तक स्ट्राइक कर सकते हैं और उतना स्टैंड अप कैपेबिलिटी हमको दे सकते हैं। लेकिन इसी बीच भारत की तरफ से इसराइल से Spike non line of sight missile को खरीदने की बात की गई थी, जो कि दुनिया की सबसे बेहतरीन non line of sight anti tank guided missile के लिस्ट में आते हैं और इनको लगभग 30 किलोमीटर की दूरी से ही फायर किया जा सकता है, जो, जो कि हमारी हेलीकॉप्टर की फ्लीट को एक बहुत ही सेफ डिस्टेंस में रह के safe stand up strike capability देने वाले हैं। इनको अभी फिलहाल हमारी M I seventeen V five helicopter की फ्लीट में इंटीग्रेट करने का प्लान किया जा रहा है। एम आई सेवनटीन हालांकि ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है और हम भी इसको नॉर्मली एक मीडियम ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर की तरह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनको फायर सपोर्ट के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर इसमें Spike non line of sight anti tank guided missile को इंटीग्रेट किया जा सकता है तो इनकी air to ground strike capability को भी काफ़ी हद तक बेहतर किया जा सकता है और इनको सेफ डिस्टेंस में रहकर ही दुश्मन पर हमला करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इनिशियल इनको बस लिमिटेड नंबर में ही इसराइल से खरीदा गया था, लेकिन अभी इसको डोमेस्टिकली भारत में ही मैन्युफैक्चर करने के लिए इसराइल के साथ बातचीत किया जा रहा है और साथ ही हमारे इंडिजिनस ऑप्शंस को भी डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।